कोई भी सपना साकार करने के लिए सबसे जरूरी है सही कोच कहोना चुनिये आयूश दर्पन डिजिटल को और करे अपनी क्लिनिकल ए आई यूर्वेट सीखने का सपना साखार दानलुड दिया नौ कि युए युए कि युए युए युएव इसफिए आप युए युए शंक्खंवड जलों का देधे ग्रुत जुए नियुए चारु दौर्भिष्च तुर्भिः सुक्ष्मं स्वच्छा तिरुद्यं शुक परिविलसनं मौलिमं बोजनेत्रं कालां बोध्योज्वलांगं कटितटविलसस्च चारु पीतां बराध्यं वंदे धन्वंतरिम्तव निखिल गदमिव प्रौध दावाग्निलीलं प्रओध दावाग्निलेलं प्रओध दावाग्निल्ण विशेपराज बार करते हैं अग्यों व्य मैंने देखा और वोद्धे समय वो उतलाते थे अखलाते थे और उच्छाव प्रौश तरह तो आजके सप्रमें हम विश्च मेरे अनुभव है इसमें पुभ मेरिकेसंसे, पुदे ने डि खनरे कि ये तेलाना, ह क्लाः हां, फुरा खारिटिक्रा, प्रक्राइब तेज़ कि ये तेली पुद्शने, तेली तो एमेरी कि उड़ गलूँ सक्टाइए रहां ओनरारी कि उया हुँ थेतलते हैं, ये उड़ाराना, होच्छने, पुद कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो ma'am no voice hello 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 कि ने रहे हैं कि अ डोक्टर अर्शिया आपको चौनाई दे रहे हैं दो मैमो चौनाई दे रहा है ठाब भैं आप इसमें है इसमेंस अध्यक्त कर दो पिए इस को अजय है कि अजय है महीं आएटिबल ओ फिलिटी अजय फिलिग कैसे हैंम स्था-प्रिकेल होगज पाड़ी प्रेट विलन जो मुआए वज़ बुर झाया वु ψ एंट्विम ब्णद घर स्टी अंट भाश debates ये मोरी बहुटी विल्बलन अस्टार करति thrive मैं आपके आवास फिर से ब्रेक ब्रेक हो रही है, बुछ क्लियर ही नहीं हो रहा है अब यह आती है पर फिर से ब्रेक हो जाती है अब यह मैं, ब्रेक हो दिया अब यह आती है झाल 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 कर दोने कि पहांव रา कि गार थे । एцевे कि लिम्रे सभी सह कर दो है कि इपर going कि ग路ए खरेЗ आप संव रदा पांक यू być जिए करिभासि वाहस आए जाएँ जिक्वाइब बैंद ऑने फुमें आदरी जो गहां जो सहे होते है। आदरेजी में षाने हम समय हूं आदरी जो नहीं हाए हुआज। यह सिर्दादार नहीं हुआ हुआ। आ रहा है आवाज? की यह तो जिसमें आदमी हकलाता है उसका बोलना जो होता है वो ख्लीर नहीं होता है प्रिया दर्शिनी आपका माइक प्यूट करिए प्लीज पाइना इसे बच्चे सामने आ रहे हैं तो मैं पड़ा रही थी आपको की भाशा का निर्मान वाप्प्रोरूति शब्द का निर्मान कैसे होता है प्रकार से शब्द का निर्मान बताया गया है जिसमें अइरवेध में प्रापश्चती को लेकर लेख देखे परा पश्चती जो मूमेंट होती है गति हल्चाल वो मूमेंट नाभी के यहां पर जो शब्दों का निर्मान होता है उसको कहा गया है परा ति टोड़ा उपर आते आते लैक रुदह तक आते आते पश्चती फिर कंठस्थल पर मध्यमा और जो शब्द हमारी ओष्ट तालु दंत हनू इनकी जो गतिया है, इनका एक कॉडिनेशन है, इनके संयोगत रूप से, जो बाहर निकलता है, इसको वैखरी यवानी के रूप से जाना जाता है, शब्द के अलग-अलग प्रकार है, संयोगज, बिभागज, किरतालव्य, कंट्य, हनव्य, ध्वनी, और अलग-अलग ध्वन्यज, या जो जहां पर हमारी movement जिस इसमें होती ना, उसी को लेकर भी शब्दों का वर्नन किया रहा है, शब्दों के प्रकार बताए गए है, तो जैसे कि हम लोग उच्छार करके देखेगा आप गगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगग अच्छे जल्दी बोलना सीख लेते हैं जैसे घर में नानी या लैक मौसी वगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगग उस प्रकार के उतलाना हक लान या ऐसे वाधि बहुती ज्यादा दिखे जा रहे हैं आज हम यही को सत्र में यही को लेकर बात करेंगे कि किस प्रकार से हम इन वाधियों में या अगर कोई बच्चा तुतलाता है हक लाता है इसमें कैसे विचार करें च्शन हम लोग आरैवध विचार करेंगे कि क्या पैथालोजी है यह एक speech disorder है या हमने देखा कि speech जो की बहुती वानी शब्द इसेंशियल वे है communication का एंड हमारी भावनाओं को प्रकट करने का so this fluency अगर है speech में तो यह communication disorder होगा और कई सारे मामले like disability and handicapness future life में आ सकती है speech disorder बच्चों को physically psychologically emotionally socially handicap बिना देता है और आज मराथी में हम लोग कहते कि बोलना रहे चाहा तुरी रिकता अनिना बोलना रहे चाहाई स्विकत ने अब अभी हम लोग देखते कि जिसे जिनको अच्छा बोलना आता है वो अच्छे से मार्केटिंग कर सकते हैं तो बोलना important है बोलने से हमारी improvement या हमारा all right development जो होता है वो होता है बच्चों में भी इसी प्रकार का यह देखा जाता है कि जिन बच्चों को ठीक से बोलना नहीं आता है उनका confidence कहीं ना कहीं कम होते चला जाता है फिर एक सेल्फ लो एस्टीम में लेस confidence में कई बार तो डिपरेशन में भी बच्चे चले जाते हैं तो अईरवेद इसको classify करता है तीन कैटेगरी में मुकत्व मीनमिनत्व और गदगदव और इसको वातवैधि के अंडर ही रखा गया है और गदगद इसमें इसी वर्ड में समझ मे अधा है कि फ्लूएंसी नहीं स्पीच में जो एक अव्यक्त शब्द है गदगद यानि शब्द की व्यक्तावस्था अव्यक्ता इसको हम स्टुटरिंग भी कहते हैं इस दो इस टाइप आप याटि स्पीच पैथलोजी जहां पर फ्लूएंस पीच नहीं हो रहा है अलग एलग रूप से होता है इसमें मैंने कई सारे लोगों को देखा है जैसे मैं प्रपूरती को पीपढ़ाती हूं जैसे हम लोग यह वाणिया और शब्द को भी किसी किसी लोगों को सुनते हैं तो किसी का सुना किसी व्यक्ति को सुनना हमें बहुत अध्छा लगने लोगों को ठीक नहीं लगता है आवाज, वानी, शब्द, यह बहले ही नैच्रल चीज है जो उदानवायू कंट्रोल करता है उदानवायू के अंडर ही भाशन, गायन, अधिक रिया होती है तो जो बच्चे एक्चुली नॉर्मली बच्चे जो है छे महने, आठ महने के अंद देखो नाना आ गए, तो इस प्रकास से बच्चे धीरे-धीरे बोलना सिखते हैं, बट आपका बच्चा दो साल, तीन साल तक भी बच्चों का बोलना डिपेंड करता है उनके ती त्रियों लगों पर, जितने अच्छे से बच्चों के दात आ जाते हैं, पूरे दात जब भाएंगे, तो बच्चा अच्छे से बोलने लग जाता है, तो इस management में जहां पर बच्चा डिलेय हैं, तो कोई भी जो भी रेखती है, बच्चा अगर नहीं बोल रहा है, तो परिशान हो जाते हैं, क्यों नहीं बोल रहा है, बच्चों को मैंने देखा है, वो पास साल के एक पर को बोलता है वारत व्याधी और कई बार तो यह पैसके मल्टी इसके जैसे जनियोंटेक इन्व्लूएंस होते है इसे फैमिलियल इनहेरिटेंस भी होता है बिएवेयर भी चेंज होता है कुछ psychological causes होते हैं कही बार nervous system इनकी injury primary secondary development due to unknown causes भी होती है तो कई सारे ऐसे कारण हो सकते हैं इसको हमें improvement करना है इसको हमें का इसके उपर ही काम करना है तो overall जो mental sluggishness या मानसिक विकारों की चिकिसा होती है उन्हीं विकारों की चिकिसा को यहां प जैसे की अलग अलग व्याधी का भी combination होता है लेक आटीजम में देखा जाता है कि बच्चे थीक से नहीं बोल पाते हैं डाय सार्तिया करके कंडिशन आती है जिसमें कि मसल जो होती है जो बोलने में मदद करती है वो difficult pronounce हो जाती है मसल स्टिकनेस रहता है और डिस्पोनिया क करके भी टर्मिनालोजी आती है जिसमें माउठ टंग त्रोट और ओकल कॉर्ट जो होते है उसमें फिजिकल कुछ प्रॉबलम होती है और कुछ बच्चों में टंग स्टिपनेस के कारण भी होता है कुछ में डिलेड स्पीच होती है कुछ वेक्ति में ADHD नाम की इसके कारण बोलने में समस्या होने लग जाती है तो ऐसे सभी मामलों में बच्चा हो या कोई बड़ा विक्ति भी होता है तो वह भी कभी कभार जैसे स्लगिशनेस आ जाता है कभी कभार कोई भाशन करने लग जाता है तो अचानक से उसकी आवाज बंद हो जाती है अचानक से शब्द निकल नहीं पाती है या confidence काम होता है तो इन में कैसे करें इसलिए आयरवेद के कुछ पाय बताऊंगी और मुझे लगता है का उप्यों करना इसे अलगे प्रकास से हम काम कर सकते हैं कुछ सिंपल फॉर्मुलेशन बता देती हूं आपको जो बहुत ही अच्छे से काम करते हैं इसमें एक सिंपल आपको मार्केट में किसी भी मेडिसीन स्टोर में में जाएगी कंठ सुधारक वटी कंठ सुधारक वटी अगर आप इसको बच्चों में देना चाहते हैं तो पाउडर बना कर या पानी में भी उसको बहुल कर यह जल्दी तुरंत भुल मिल जाती है पानी में तो इसका एक चमच पानी अब दिन में दो बात पच्चे को दे सकते हैं कंठ सुधारना करने के लिए या डिले स्पीच अगर है बच्चों में तो इसमें एक बहुत ही बहेतरीं मेडिसिन काम करता है और उसका नाम है कल्यानक गुरुता का उप्यों कैसे करें कल्यानक गुरुता अब कितना भी छोटा बच्चा हो आट महींने का एक साल का बच्चाश है तो पी नहीं सकता है तो बत्त पाउतिष्पून पानी में लिए ने खिट मिला दीजी का खिरने और न शुक्षा है और झाल्यान गुरुट ऊहरा बिच्टा करणा भाहि जातु मरिया तरह आप बहुत ही अच्छे से काम करने वाला है बड़ों की बात करेंगे बड़ों बड़े लोगों में अगर कुछ आपको लगता है कि स्पीच इंप्रूमोंट पूनी चाहिइए तो इसके लिए बस्ट है वचा वचा कवरा का चूर नबस्ट काम करेंगे अब बचा को किसी बीडिस़्ा जसे इन और भी कुछ कॉबिनेसंस है जसे जिसम में ने यह वी देखा था कि जो पीपल होता है तो पिपली की पत्तों को लेना है पिपली के पत्तों को एक ग्लास गुनबुना पानी में बिगो कर रखिएगा और सबेरे उठने के बाद उस पानी का आपको सेवन करना है ये घरेलो नुक्सा है बट पिपली ये भी कई न कई जाकर प्राण वस्त पर स्वरवस्त पर श्वास पर काम करते हैं जैसे आपने देखा कि बोलने में श्वास का भी ये होता है सं दिखता मन बुद्धी और स्मूर्थी का भी बहुत इंपोर्टन ये होता है रोल होता है तो थोड़े बड़े अगर बच्चे है जैसे दो साल के तीन साल के जिनको आपने पढ़ना लिखना सिखाया है तो लेको सीख रहे हैं तो उनको आप ज्यादा से ज्यादा लाइक न को और मैं अच्छे फ्लुएंटली बोलू तो मुझे लगता है कि हम लोग बड़े लोगों को क्या करना चाहिए जैसे आप अभी आजकल सभी के पास मोबाइल अच्छे से होते हैं लैप्टॉप्स होते हैं तो आप अपना खुद सा खुद का जो भी भाशन है कुछ कि य हो सकता है कि इसमें यह है यह उसमें यह plants का लग-व्तिरन ससमें देखा जाता है इसमें की दोटा की प्रत्त रुक्ष शाम सब्सक्त जर जर इस प्रकार से वर्नन किया यह वात्र प्रकुति की व्यक्ति कभी भी मतलब अच्छा नहीं बोल पाती है बीच में रुखना कुछ शब्दों का प्रयोग ठीक से नहीं कर पाना उनका आवाज क्लियर नहीं होता है और बीच-बीच में रुक रुक कर बोलती है आवाज में धातू का क्षय साब दिखता यानि जर-जर मंद बोलने वाले हैं ऐसे वादता के लोग होते हैं पित्त प्रकुति में आवाज वानी अच्छी होती है अच्छा बोलते है और स्पष्ट शब्दों च्छा होते हैं कफ प्रकुति की आव अच्छा है और क्लियर बोलने वाले और वैसे भी उनका स्वभाव स्पष्ट बोलना ही उनका स्वभाव बाणा गया है तो इस प्रकार से यह इसका अगर आप एसेस्मेंट भी करना चाहे तो आपको गुगल पर मिल जाएगा इसका एक इंडेक्स आता है स्टर्टरिंग सिवेरिटी इंडेक्स करके आता है अगर आप कोई रिसर्च प्रोजेक्ट करना चाहते हो तो इसका इंडेक्स का प्रेव कर सकते हो बड़ जैसे हमारा यह सत्र खास करके हम लोग मेडिसीन और बाकी सारी केसे की चर्ट्या करते तो इसको मैं ज्यादा नही उसका पाउडर लीजिएगा अपे तो इसमें शहेद डालीगा और शहेद डालकर सबेरेश चाम दो टाइम बच्चे को या बड़ेव को भी आप जिवा के उपर इसको लगाएगा चातन के रूप में लगाए या फिर जिवा पे इसको घस भी सकते हैं अप इसको आप शहद के साथ इस प्रकास से जीवा पर जैसे चाटन के रूप में गिसना करते हो तो एक और बहुत सिंपल तरीका है घर में हर किसी की घर में यह होता है खाने का सोड़ा होता है तो खाने का सोड़ा हम लोग भजिया बनाने के लिए वगेरा यूज करते हैं तो लेना है थोड़ा सा जस्ट पिंच और जीवा पर लगाना है और अच्छे से उसको रब करेंगे और फिर उसको थूंक देंगे इस प्रकास से आप रोजाना इत्रिया करते रहिएगा और सबसे इंपॉर्टनटली मैं बताना चाहूंगी कि आप अच्छा बोलने का प्रयास करते रह पढ़े हैं कोई भी मोबाइल कर भी कोई कोई भी पोयम हैं कोई मेसेजेस हैं कुछ भी किताबे हैं नूस पेपर हैं जो भी हो अब जादा से जादा प्रोनाउस करने का प्रयास करते रहें और दीरे दीरे इसमें इंप्रूमेंट होगा इसमें एक और है कि कई सारे प्रका इसमें आप अलग-अलग इसका प्रयोग करके आपके वाइस कॉलिटी को इप्रू कर सकते। इसमें कुछ लोगों के घर में शंख होता है। जैसे आम ने देखा कि मंदिरों में भी शंख वजाया जाता है, शंखनात किया जाता है। तो आप घर में इस शंखो को लाईएगा और इस शंख से सबेरे शाम बच्चे को आवाज निकालने को बोलिएगा। बहुत अच्छे से इसका भी परिनाम अच्छा होगा। तो इस प्रकास से उच्चा ही प्राणायम आपको सबेरे शाम करने से बहुत अच्छा फरक मिलेगा। कि शंख बसम की मैं बात कर रहे थी, शंख की बात बता रहे थी कि शंख का नाथ करिएगा। शंख का नाथ करने से भी आपकी अच्छे से यानि कोडिनेशन तालू का, ओष्ट का, दंत का, जिववा का, सभी कोडिनेशन क्यूंकि शब्द का निर्मान इंके कोडिनेशन से ही होता है। तो यह आप जरूर करें प्राणायाम, शंख, नाथ करना और ऐसे यह शंख बस्म का पानी में मिलाकर आप प्रयोग करिएगा। लाइक 125 मिलिग्रम आपने शंकबस में लिया, एक कप पानी लिया और इसमें डालियेगा और इस पानी को दिन में दो बार आप पी सकते हैं। कभी भी हमें यह बाते करते समय या पढ़ते समय कोई शर्म करने की जरूरत नहीं है। आप इसको बिना जिजक कर सकते हैं। इसमें आपका कॉंसेंटरेशन बड़े। इसके लिए कुछ कॉंसेंटरेशन प्राक्टिस भी आप कर सकती है। चाली बजाना और ऐसे भी बोला जाता है कि आप जितना सुनेंगे उतना आपको बोलने की इच्छा भी होती है तो ऐसे ओंकार मंत्र है, अलग-अलग सरसती मंत्र है, विश्मू मंत्र है और बाकि जो भी आपके देविदेवता है, जिनको आप सुनना चाहते हैं, इसे कोई भी बात है, जो थोड़ा अध्यात्मिक तरीका होगा, क्योंकि मानसिक विकारों में सत्वा वजची किस्था का बहुती बड़ा रोल होता है, तो इनको देखते हुए मुझे लगता है कि स सुनना भी चाहिए, कुछ अच्छे-च्छे मंत्र, गीत, आपको भजन है, जो भी आपको पसंद है, उनको आप सुनिएगा, और हाथ से ताली बजाना, ये कॉंसेर्टेशन भी बढ़ा देता है, और इस प्रकार से स्वर नाध का एक प्रतिक भी है, और अगर आप कंटीन करते हो तीन महने तक, तो मुझे नहीं लगता कि बदलब इंप्रूमेंट नहीं होगी, तो बिल्कुल इंप्रूमेंट इसमें आपको देखी जा सकती है, तो जो बच्चे अदेर से शुरुवात करते हैं, या उनका उच्छार्स पष्ट नहीं होता है, बीच में जिजग जाते हैं, इनके लिए बहुत ही अच्छे से हैं, अब पूरी हिस्टी भी लीजेगा बच्च अगर है, उसकी पूरी प्रोग्रेस, यानि बाकी भी जो प्रग्रेस होती है, लाइक बैटना है, या चलना है, बाकी mental development कैसी है, reactions कैसे हैं उसके, आजकल modern techniques के साथ तो speech therapy भी होत आजकल है, जिसमें श्वास पे भी बर नियंतरम रखा जाता है, उसमें आपको और श्वास के भी बता दीती हूं, इसमें क्या करना है, एक से दस तक गिंती करना है, एक, दो, तीन, चार, पात, छे, साथ, आट, नव, तस, ऐसे करते-करते, ये बात, मतलब ये शब्द अं लेना है, और आपका जो डायफ्राम होता है, जितना नीचे जा सकता है, उतना नीचे जाने दे, और फिर से, यानि आपको जितना ये करने आता है, उतना आप करेगा, डायफ्राम को नीचे डालकर, जितना आप कर सकते है, दीरे-दीरे श्वास अंदर लेना है, एक से दस पर फिर आपको एक से दस गिंतेगिंती ही श्वास को बाहर निकालना होे। Simple टेख्निक है। आप आराम से सिखेगा इसको और करियेगाप को फ़िशती को और से बच्चे को भी सिखाईएगा 110 तक और लेना है आपको अंदरसास गिंदे गिंदे और जितना आप इसको यह कर सकते हो एक्टेंट कर सकते हो और फिर आराम से इसको छोड़ना है यह अब दस बार करें फिर एक सिंपल से घर में जैसे कोई आप आजकल सुवर नपराश वगेरा भी बच्चों को दिया जाते हैं वो भी काफी अगर बड़े वेक्ति है जो आप सुवर नबस्मा सिंपल सुवर नबस्मा लाकर रखिये का घर में सुवर नबस्मा और शहद मिलाकर इसका भी चाटन आप कर सकते हैं कुछ एक मैने देखा था कि एक वेक्ति ने प्रयों किया था कि वह ओठ होते ना ओष्ट के ही माजू म में शहद लगा कर रखा था और जीब से खुद के ही जीब से उसको चाटने का प्रयास करना को लगाता लगाया करता था तो वह प्रयास है कि आपकी पूरी जो यह स्पीच के जो भी और गन से उनकी क्रिया में सुधार राजा उनका कॉडिनेशन बड़े एक और भी इसमें कि आप कर सकते हो चन्मच होता है का श कुर Religion को शह कर लगा कर अब गज्य को कर यह पिसपो चटा अब जैसे भच्चे को जो बी चीज़ पसंद मों भी आप यहां पर इसमाल पर सकते हो और जैसे बच्चा परशकर आ के लिए जिवा को बाहर सा निकालता है grand Lepak को थोड़ा प्राक्डिस करा इस पकार से तो एप्राक्डिस करने के लिए उसको बतबाइबूट या ज़ा है आपको वच्चा चूर्न आप डेली करवाई बैस्ट आपको रिजल्ट मिलेगा जैसे में बतारी थी आपको इसे जो है शब्दा खास करके तो ये बहुती एजलब कॉमन होता है कि बच्चे इस शब्द के साथी यह हो जाते हैं वह बहुत अच्छे से काम करें एक मेरे पास एक बहुत याद्वुत फॉर्मूला है जो काफी प्रचली थे आप सभी जानते होंगे वाक्देवी रसायन तरके एक फॉर्मूलेशन है यह वाक्देवी रसायन जिसका मुख्य कंटेंट है वचा वचा जैसे आप सभी जानते कि वचा कफवाधर है स्वर्य है मेध्य है और अभी मैंने बताया था कि वात का यह व्यादी है वात प्रपुख है और यहां पर अब्स्ट्रक्शन हुआ है कफ से यानि वात वस्तों पे हमारे जो ऑर्गन से इसके उपर कफ कि रखट बर्विग गरोता है कफसी जढ़ा हो जाती है तो यहां पे कफ रही प्रपुख के रिए और इस शब्द की मिरमान के पथ़ ने और में ख़ता कर लिया कटू विपाक की है और मेध्य प्रॉपटी की है और इसलिए इस मूशनेगरिय कटू विपाक के साथ ये बचा काम करेगी और इट विल अलसो इंप्रूद अगनी बीपन पाचान अगनी का भी काम करेगी तो वागदेवी रसायन ये बहुत अच्छा फॉर्मुलेशन है जो में थोड़ी से CNS काम है और जैसे मसल रिलेक्स करना है एंग्जाइटी भी है क्योंकि देखिए अगर कोई बच्चा किक्स नहीं बोल भा रहा है तो और बाकी बच्चे बोल रहे और ये तुतला रहा है तो बाकी बच्चे हसते हैं सोसाइटी में और एक प्रकार का करें इसमें कुष्ट भी है जो की स्मूथ मुसल रिलाक्संट है और सैको समार्टिक डिसॉडर में काफी अच्छा काम करता है और बहुत अच्छे से आप इसको इसे कर सक्क्राइब घर में चोटा सा ब्लैंबोर्ट आकर रखीगा और बच्चियों को रोच दस कुछ पागदेवी रसाइन जो है बहुत अच्छे से काम करेगा स्पिच डिसॉडर में और इसम में जहां पर आईरवेद का कोई अप्शन चाहिए वहां पर यह बहुत अच्छे से काम करेगा आप इसको दे सकते हो जो मूख मिनमीनत्व ऐसे जो भी समस्या है इसके लिए एक ब इसमें हम लोग यह महाराष्ट में बोथ हमारे सारे जो वाइद्यगंते सीनियर वाइद्या थे वह अक्रकारा और शहित का चूर्ण यह जीवा पर चाटन के रूप में गिसने के लिए देते हैं आज भी इसका प्रयोग चलते आ रहा है और मुझे लग पच्छों को बाल जो देते हैं यह इसमें भी एक इससे सारे मैध्य और बुद्धी और नर्वस टॉनिक ब्रेन टॉनिक के रूपे द्रवग है जो की ब्रेन एक्टिविटी को इंप्रूव करते हैं तो अक्रकारा भी है इसमें और ग्रुगृत वाला है यानि गोगृत से ही इसको बनाया ग करेगा तो बिल्कुल बच्चा आपकी स्पिच को क्लियर करा देगा और जिवा के और उपर जो लिप्तता है कफ़ की और सारे और उर्गन्स में जो कफ़ का संचे हुआ है उसको भी निकाल देगा और इट विल सूधन इट विल क्लियर दो थ्रोट कैविटी और बच्चा या बड़ा कोई भी व्यक्ति जो होगा अच्छे से बोलने लग चाएगा तो इस प्रकासी वागदेवी रसाइन इसमें बहुत सुन्दर काम करता है बच्चों के लिए और इसमें आप सारस्वत गृत है सारस्वतारिष्ट सूर्न सारस्वतारिष्ट मैं काफी बताती हू सुर्ण सारस्वतारिष्ट के को क्योंकि वह काफी अच्छे से ब्रेंट टॉनिक के रूप में काम करता है नींद इंपरू करता है और और यह एक सभी प्रकास से मेध्य स्मृती बढ़ाने वाला द्रवे बाना गया है सारस्वत गृत बच्चों को खाने में हम लोग घी द इसमें जो भी सारे नर्ड से लेक अलमन से और मुनक्खे है काले मुनक्खे खास करके इसका काफी अच्छा रोल होता है उसको भीगो कर दूद के साहर डाले दूद में तो दूद उसको सुगंधी दूद जिसमें इलाईची और सारे यह जो द्रवे है जीवनी गन के मेरे विचारशे शतावरी अश्वगंदा एक पेस्ट यह माना गया है शतावरी अश्वगंदा करका इन तीनों का भी कॉंबिनेशन आप इसको दे सकते हो और बच्यों को जितना जादा सिंपल सिंपल चोटे-चोटे सेंटेंसे चोटे-चोटे शब्दों को रिपीट करन इसमें एक और मैं बताऊंगी आपको जैसे में यह वागदेवी रसायन बताया वैसी वागशुद्धिकर्चूर्ण करके आता है जो गदगद रोग में काफी सुन्दर प्रकासे काम करता है वागशुद्धिकर्चूर्ण आपको देना है बच्चों को और उसके साथ में नस्य करवाईगा, पंचेंद्रिय वर्धन कर नस्य, यह मेरा अनुभूत फॉर्मूलेशन है, बेस्ट काम करता है, वाक्षुद्धी कर चोणन का रेफरेंस आपको अस्टांग रुधय में मिलेगा, अस्टांग रुधय के उत्तर तंत्र में आपको रेफरेंस मिलेगा, जो बच्चे रिपिटेशन और प्रोलोंगेशन और हेजिटेशन के साथ सपर हो रहे होते हैं, इनमें इसका काफी अच्छा है, और फिर साइलेंट बिच में पॉज लेना, और यह होता है, हाट कंड यह होते हैं, उनके स्पिक बोलते हैं, तो इस सभी में, इस दिस्फ्लुए इसे जो हम लोग धातूबल बढ़ाने के प्रयास करते हैं, वो भी आप इसमें कर सकते हो, तो गदगत रोक में हमने देखा कि कफ का आउरन है, तो इसलिए थोड़े से उष्ण, तिक्ष्ण, शोधन टाइप के जो द्रवे होते हैं, इसका हमें प्रयोग करना है, जो कि कफ कर सकते हो, गर्वीनी की जो परिजरिया है, इसमें भी आप वातप्रकोपच निदान को अवाइट करें, और जितना आप मधूर जीवनी ये गनवाले जो द्रवे हैं, कंठे द्रवे हैं, यश्टी मधूर, बच्चा, इसे इलाईची, इसे द्रवें का दूद के साथ, अगर गदगद से सफर हो रहा है, वो ठीक से जल्दी बोला नहीं था, ऐसी इस्त्री आपको मिली, तो इस गर्वीनीस्त्री को आप जरूर मेध्यरसायन, सारस्वतारिष्ट, सारस्वत गुरुत, कल्यानकावलेह, और बच्चों में कुश्मान डौले तो बेस्ट है, असी की उम्र हो तो फिर एक कॉंफिदेंस भी कम होता है, बोलने में भी तुतलाना हो जाता है, बोलना और सेंटेजस्स कंप्लेट नहीं होते हैं, बिच बिच में रुप रुप के बोलना चूरू कर देते हो, बुप दलो, तो इसमें भी आप सारस्वतारिष्ट दे, ओर जो एक geriatric diseases होते हैं, उनमें स्मूर्थी भी अच्छी हो जाएगी, धातुक्षे के लिए भी अच्छा रहेगा, तो इसमें आप अलगलक टाइप के रसायन हैं, उसमें आप यूज कर सकते हो, मेध्य रसायन का प्रयोग कर सकते हो, और गर्भीनी में भी इस प्रकार से आप मधूर गुन का प्रयोग करें, वात्त कफ़ चमन, पिपली है, शुन्ती चूरन है, हरितकी है, हरितकी पिपली शुठी, ये भी एक बहुत अद्भुत योग है, आप इसको कफ़ की कभी, कोई भी विकारों में आप इसका प्रयोग कर सकते हो, तो ये बेस्ट काम करेगा, इसके साथ साथ आप अगर इंप्रूमेंट के लिए देना चाहते हो, तो जीरकाद द्यारिश्ट, जीरकाद द्यचूरन दे सकते हो, फिर आपको और कुछ पॉबिनेशन भी आड़ कर सकते हो, जैसे जीरक है, शुन्ती है, अजमोता है, जो दीपन पाच्छन से लेकर सारी प्रकास अगनी को इंप्रू करेंगे, और वेस्ट टाइप से ये काम करने वाले हैं, इस प्रकास से ये वाक्षुदी कर चूरन जो है, जो CNS इंप्रूमेंट करेगा, एंग्जाइटी को कम करेगा, रिस्पिरेटर सिस्टीम को स्टिमुलेट करेगा, और मसल के उपर भी क ये सबी वातव्यादियों के लिए आपको वातशमन ची किस्टा करमी है, नरिशिंची किस्टा करमी है, जितना इस प्रकास से नरिशिंची किस्टा करेंगे, एक और मुझे लगता है कि इसमें पंच गवय गुद्टका भी बहुत अच्छे से प्वयो कर सकते हो, युझ कर सकते हैं जैसे ऐस्टी मदू चूरन का गरमपाणी के साथ गरम पानी के साथ गरुट के साथ जीरक्षुन्थी अजवायन, इनका सिद्ध, शिरपा, दूद, चूरन, गरमपानी के साथ यूज कर सकते हो और फिर कुछ कोडिंग करिएगा ज्यादा से जाधा इस प् पच्चे को लिखने को भी लगाईएगा, जितना हो सके उसकी ओपबलरी बढ़ाईएगा, और डेवलोपमेंटल मालस्टों को भी अबज़ूर करिएगा, लाइक उसके बाकी गरोस मोटार, इंद फाइन मोटार, सोशल डेवलोपमेंटल, मालस्टों क्या है, उसके साथ उल्मन्ट वादेवैदी रूपसे बताइब है civ效 इइस भूरहन प्रेच कर निकालने के विए अभरा हूं कि यस है को निकालने के विए हम रोखे क्वुट करन 95 डरहे किसमेर मेरी विचाहस प्लान से ipnell indigenous को वाल मनुटDS इसको ज़ailed को बहुत अच्छे से बढ़ा देता है और थिंकिंग अबिलिटीज को भी बढ़ा देता है एक आज कल पॉम्किन सीड्स का भी अच्छा बोलबाला है पॉम्किन सीड्स भी आप मैगनेशियम का सोर्स है उसको भी आप दे सकते हो जिसमें भी ओमेगा-3 fatty acid है वो जरूर दीज इसका प्रयोग आप जरूर इसमें कर सकते हो फिर कोका पाउडर भी बाना गया है जो यूज कर सकते है बट मेरे विचार से हमारे पास इतने अद्बुत हार्भ है एक मैं भूल रही थी जटामांसी शंकपुष्पी ब्रह्मी गृता ब्रह्मी का चूरनघी के साथ माइन को कूल काम करा देती इसके तो काफी रिस्टर्चेस इसके उपर हुए है अश्वगन्दा बेस्ट है जो एंग्जाइटी स्ट्रेस और कुकम कर देती है और बेस्ट तरीके से लाग अस्टील फोली लेवल को बढ़ा देती है मेंटल फोकस को बढ़ा देती है और कम् कचूरण गुरूत्य के साथ जरूर बड़ों को बच्चों को घ्रूटhta को ब्रेय्ण टॉनिक के रूप में बहुत अच्छा काम करता है शंक्रपुष्पी की का आपको विकल्प मिलता है बहुत रह स्यसे तो ब्रह्मी, शंकरपुष्पी, अश्वगंदा, या डिस्लेक्सिया, या डिस्फ्लूएंसी, इन सभी में बहुत अच्छा काम करें। जो भी आपको इसका कल्प मिले, आप इसको जरूर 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 इूज करिएगा। इसमें बहुत सारे विकल्प यहां पर होगे, जो हम काम कर सकते हैं इसके उपर जिसका प्रयोग हम लोग कर सकते हैं। यह जो यह एक और में बच्छा ही इसमें एक और में बताऊःँ की कुर्मिख्नेचिक इसमें अगर करना हैं तो दीपन पाचन करें। इसमें फिर क्रोमिक्क शप्रमु करके एक प्रधासते कृमिंग्नेन चिकिस्ऽा पर लें उदान वायू को अक्टिवेट करना है जो तो क्यों कि इमप्रूत की मद्य मावाइकरी नाभी लेवल पर भी तो नभी पूरण जी किसाबी कर सकते हैं नाभी पूरण में गों गुरुता और शतावरी गुरुता फिर कल्यानक गुरुता है इसका प्रयोग आप करियेगा जरूर आपको इसमें यह निलेगा प्रूमि मुद्ग रस्प में बता रहेती जो बेस्ट रहेगा फिर इसमें श ये एक बहुते अच्छे से काम करेंगा। Bolington करताती कियों क्रुमी कुछे कियीए प्रुत शब्रक्राप्टी वाला है। कफ कही से भी बच्चों में कुर्मी होगा, कफ के कारण ही। जैसे कफ इसमें भी बढ़ा है। इसलिए कुर्मी क Welkan ağ कर लेटे न tierra कफ और रिलेटेट जो भी क्लेद वगएरा है, वो भी निकल जायदा, तो क्लेद अकुमुलेशन, आप्स्रक्षन जो भी क्लेद के कारण है, तो हमें क्या करना है ना, दिखे, वायू और शब्द, स्पर्श, ये दोनों क्लिया, शब्द, स्पर्श, वायू, आकाश, करने के लिए, जो कलेद के संचिति को हमें करना है और इसलिए अपर कुमिछव जो क्लेद से हुआ था, जिसके कारण वह स्पर्वास, आकाश, जो नलिकाय है, उसको महाब। इसलिए मैंने यहां पर कुरुमी कुठार रस या कुरुमी मुद्दग रस के बाद की और कफ का शमन और ऐसे बच्चों को बड़ों को आप जितना थंडे चीजों से बचा कर रखें उतना अच्छा होगा पानी गरम पानी पीने को लगाए पानी में जितना आप लेक ख्यक्ट कुंट कोπάरें ढवा इसके साथ क्लाइमेट की बात बता रहेते चंब करें गाऊपी बसक्राम करें सभी orbits इसमें बेश काम करता है खाली युजाली युजोली यु युजारी के डिन में दो बार दे सकते में बेस्ट काम जरे गाम इमन आप को युवी बड़े वे तो आप सारस्वत गुत्रका स्थेयापन करा कर भी इसका प्रयोग कर सकते हो बच्छे को जादा से जादा आपको रिलाक्स रखे कोई स्ट्रेस ना आने ते इसको जादा से जादा घी दूद्ध ऐसे जादा खाने में रखे उसके फिर पपया पंकी नर्ड से इसे फल और सब को रिलेके वाधको करने सरया बच्छें ko bu भायर चले जाते बीषिय को पेढी से जादा से शोशेल बनाए बच्चों को दूसरे बच्छों के साथ कहले दे आजशकल माय बच्छों को घर के बाहर भेशती नहीं है कहीं जाने नहीं देती हैं तो उनको खेलने दे क्योंकि ज चूटे चूटे संटेस्थे आप भी बोलते समय चोटेidetب … जो उसको समझ सके नियोग है। sentences, ज्यादा आप अपने बच्चे के साथ समय बिताए, उसके साथ लोरी गाए, गाना गाए, जो उसको एंकरेज करेगा, और मतलब जितना आप अच्छा साउन वाला उसके साथ शेर करेंगे ना, गाना या कुछ भी, तो बिल्कुल आप कुछ काम करें गढर में, खाना बना रहे, आप जो भी खाना बना रहे होगे, तो उसको समझाइगा, बच्चे उसको सुनते हैं, देखिए, बच्चे बड़ों का अनुकरन करते हैं, करने खड़े हो जाते तो लग किसीने सवाल पूछा तो पुछ हो जाते फिर कुछ बोल रही पाते हैं शुरू शुरू नए नए बच्चे जब लोने शुरू कर देते तो ऐसे ही उनके साथ बना रहता है तो इन सभी confusion को कम करना है हमें और इसलिए हम लोग यह कर रहे हैं सो गदगद, sluttering, repetition, prolongation इन सभी में आयरवेद के पास बहुत अच्छे अच्छे options हैं जिसका आप जरूर से जरूर इस्तेमाल कर सकते हैं अश्वगंदा, शतावरी, यश्टी मदू, हल्दी वाला दूत दे बच्चों को समूती सागर्रस करके काता है जिसमें पारध है, ताम प्लिप्सी में या ऐसे सारे डिसीस में लोग यूज करते हैं बेस्ट काम करता है, अगर पेशन बहुत जादा मेंटली इस्तफ होगा तो उनमाद गजे केस्टी करके भी एक कल पाता है, इसमें भी काफी सारे मनशील वगेरा है, पारध है, गंदक है, बहुत कन्फ्यूज अगर है तो वो दया, ब्रह्मी गुरुत, ब्रह्मी गुरुत बेस्ट फॉर्मुला है, जो मैंने अभी सारे बताए ना, वो सारे है पिपली शूंती वगेरा, जो ब्रह्मी गुरुत जो पेशन बहुत पोबिक है, जिनका मूद खराब होता है बार बार, और जो बच्चे बेड़ वेटिंग वगेरा खरते हैं, तो मतलब ऐसे में ब्रह्मी गुरुत का ब्रह्मी प्राश का या सरस्वति रिष्ट का बहुत आपको रिजल अच्छा भी जाए अब ज़रूर इसका प्रयोग करें तो ऐसे कई सारे फॉर्मुलेशन्स आज के सत्रमे में ने यहां प i Milain आट आपके सार्मिपना के साथे करोंगी का फी सारे इसमें छोटे-छोटे राया हम उम लोग सकते हैं जैसे खड़े ठीक से खड़े रहए न श्राट की प्राक्रिया है रॉका यह वह लिए ने पंटा देते हु हमारा ँसीne अ मुह सबी लो इवनिंग मैं बहुत अच्छा था बहुत पता भी नहीं था इतना सारा कोई पेशन्ट नहीं देखाया मैं पर प्रेस्मेंट नहीं था अच्छा कुछ यूज किया है आपका कुछ अनुभ हो इसमें मैंने तो मैंने अपने बेटे के लिए से वच्छा चूर न दिया फोड़ा सा दूद में डालके देती थी मैं अधी के साथ अच्छा चोड़ा ऐसा फुद चे महीं ने कंटिनू किया था जब वो दो साल की थी ती ना उस पर अच्छा और उसका तो सफ़स्ट बात हम लो करते थे ना उसको पहले से थोड़ा गानी बढ़ गानी रहती न मैं जब इसको नहिलाती थी ना चोटी मालिश करती थी तो बड़ बड़ गानी वो गाती थी तो इसका कि वो चल्दी बात करें ये वह वह बहुत इंपर्टन्ट है अच्छली वही बोल रही थी ना में की जो बोलता है ना उसका सब कुछ बेचता है बिटता है और जो नहीं ब जो बोलता है उसका कुछ भी नहीं लेका ये तो वह दुनिया की रहता है ना जो मैं अबी कभी माँ घर पे भी उनके साइकोलोजिकल प्रॉब्लम रहता है उनका बहुत फरक पड़ता है और ने तो बहुत माबाप चिलाने वाले होंगे उनमें जगडे होते हों तो डर रह पड़ता ही रहता है बिलकुल वह है वर तो बहुत ही लें पत्तब इसी की बाते होती है फुक्छ इससे इंस इंसिदंसे सोते है बच्छों पर लाग अपगत बहुता है ना अच बहुत सारी इसके अर्चाह कर बहुत सारी स्थीटिया है जो ऑ मैंने मैं जा पर यह किए है मैंने देखा हुआ अशकी डचा यह है और इसे किता स्य उता है है स्यंक्णा और ना ठांखशयक दिन जीधक्णफ इपन्य में मिदा गजिंधक गवट लगा का नहीं होगा रव से हुटा है संख बसम भी है और रहे को भी लिष वह से लगा है अगर यही चालू किया था उस बना वो जैज एक्टोले वो सेवेन मन्त में ही तेलीवर हो गई कि ना सेवेन के पहले ही वो बेबी यह क्याता से वान पुझे ना 900 ग्रैम्स की थी माम इंक्टुबिटर में रखी तो एक महीना हाँ वो पुझे ना और को तो उसलिए वो बहुत देल के बात करने लगी तो दूसरा क्या दिया था उसमें साथ में तो मैंने बोला था यह कर्मा महा क अवलेह भी मिलता है वो और सारस्वों परिष्ट बुला था और मैंने यह बुला था यह सुवर्न रहता है ना बुला था गरम पानी में उपाल के बुलते ना उसका पानी पीने के लिए वी पुछ पे देता वैसा अंगूती डाल के हम लोग करते है ना मैं तो गंडूष क यह सुवर्न सारस अरिष्ट का भी कापी अच्छा लागी था बहुत अच्छा है वो भी तो फिर बाद में और बात करने को ही बुला है तो कि वो दोनो जॉब गई है तुमको टाइम देना चाहिए ना उसके साथ बाद करने लगे मैं पर वो जब चालू किया था उसके बा सिफ यह नस्या का मैंने उनको उन्होंने नहीं ट्राइक था अच्छा नस्या करना चाहिए मैं पंचिद्री वर्दन से नस्या करवाईएगा बेस्ट रहेगा हां दो ड्रॉप मैंसे बोली थी को गोगुरुद दालो तब मैंने मुझे यह नहीं मालूम था आइडिया मैं पंचावर्दने इंपरियक का मैंने बोला तब सिंपल गोगुरुद बोले दो दो ड्रॉप दालो उसके लागए तो महा कल्यानक गुरुद था ना मैं मुनके पास वो बोला था मैंने दालुद अगर इसमें जो मैं बता रही थी ना परसो कल भी मैंने बताया था कि यग्य सब्सक्राइब करें जो बच्चें का कुछ ग्रह बादा जड़ी थे ना अचारे काश्यप ने इसले ग्रह बादा जन्नेव्यादी में भी वर्णत किया है तो आपको अगर ऐसे कुछ डाउट है ना तो इसे आप कुछ फॉम शांती वगेरा भी करें बैस रहेगा वो भी क अचारे को बीचे को थोड़ा सा एक जो हमारी तरीके उसके बारे में पता जलता है डोक्टर कैला श्री ने डाला सवार्न सिद्ध जल यह सर बिल्कुल सवार्न सिद्ध जल फरन प्राशन तो बैस्ट ही है आज कल तो कुछ-कुछ बच्चे तो इतने जादा बोलते और इत पर चाहिए हम बोलेंगे कुछ-कुछ-कुछ-कुछ बाते है न ऐसे पुछ-कुषक तौनिक दो इनको शान्त करने के लिए बहुत ही इदम मचाता है तो यह क्या टॉनिक दो जो नेचर है बच्चा लेकर है वह से होगा अपक्ष्ट डंस चार वाले बच्चे मेंने देख जो भी अपने थोट्स अच्छे पड़ती थी मैं अपना जो है आरोएज वागर वही पड़ा ही तो चालो रहती थी था उसके करना पेशन्ट देखना उसी में पीजी रहते हैं हम लोग बज को फिन में वो चलो यह जो मैंने बताया था था ना आपको पूरा यह वाक्षुद है और इसलिए इस प्रोटसों में जाकर शोधन भी करेगा और इसलिए इसमें डाला गया है बहुत सुन्दा है मैं कल भी इसके उपर हम लोग बात करेंगे आप सभी हमारे सारे डॉक्टर्स को भी में रिक्वेस्ट करूंगी वो भी अपना अनुबह शेर करते रहे इसमें इस ओके कोई केस किसी का कोई इसमें सवाल होता है मैं लो लाइंग प्लैसेंटा में क्या प्रिकॉशन लेने का है अब अभी तक पेशन आई ने पर उसका यूएश्जी रिपोर्ट मुझे समझा है वो लाब से कि उना सेकेंड रहमिस्टर माला भी फिफ्ट मंथ चालू यह जून से पास्तरी अच्छा तो उसका है वो मुझे पलाई बुली कि सिर्ट माइल्ड माइल्ड बुली कोड़ा सा ड्रॉप ब्लीड स्पार्ट गया अच्छा बेड रिस्ट है और मैं मैं गर्ब पाल रस या कुछ गर्ब आप मासामु बासी क्या उसमें मैं वो मेरे से बेले को अच्हानत आई बोली है नेरी पेशन भी नहीं है और शीज यह फर्स ही है इस सोनोग्राफी जो फिफ्ट मान पे खी तो सिफ मुझे बोल अगर पुछा तो रेस्ट और और पुछ मांँ कुछ अगर पुछा तो रश्ट माम खाने पीने में कुछ हुछ खाने पीने में मुझे तो लगता है शतावारी अश्वगंदा यह हम लोग स्कार्ट करेंगे गल्बपालर स्कार्ट करेंगे बाकि उष्णा तिक्ष्णा ऐसे आहार उसको नहीं देना ब्लेडिंग हुई थी क्या कुछ स्वाटिंग मतलब क्या हुआ थोड़ा सा माइल स्व प्रवाय पंचा मुरूथ बेड रेस गुलकंद खाने को लगाना यह मैंने बोला गुलकंद आवणा का मुरभा खाना हुआ थोड़ा सा भी यह देंजरसी मुनका का भी दीजिएगा क्योंकि वो पानी में भीगो कर दीजिएगा बैस रहेगा और प्रजास्थापन गन का अगर पूरी प्रिकॉशन ले वोगेरा तो होगा बट कुछ मतलब कहें भी नहीं सकते कभी क्या हो सकते बोल नहीं सकते एक बार मुझे क्लियर ली शेयर करो हम लोग तो मैं रिपोर्ट बता हूंगी मैं वो लेक्या है चलेगा चलिए अब आज के लिए रुपते हैं अब हार सभी का एंड धन्यवाद चलिए कल मिलते हैं नमस्कार